लुमिने प्रदेश मा डेंगु को संक्रमण बर्न थाले पची अस्पताल हरुमा बिरामे को चाप बर्न थाले को छुछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु एक-एक जना को डेंगु संक्रमण बाट मेरित्यु भायको छो प्रदेश स्वास्त निर्देशनालाई का प्रभक्ता पौडेल ले लुमिनी प्रदेश मा हाल समध 2700 जना भन्दा बड़ी मा डेंगु को संक्रमण देखे को जानकारे दिनु भयो प्रदेश का स्वास्त मंत्री इंद्रजित थारूले देंगु रोक को प्रकोप को नियंतर्ण तथा रोक थाम मा हरेक नागरिक को दायत्त भयकुर अउसदी उपचार मा सरकारले कमी आउन न दिने प्रति बदता ब्यक्त गर्न भयो प्रदेश सरकार्गों तरवाट सबय जिल्लार मा स्वास्त मंत्री इंद्रजित देखी लियर इति वहला देखी नियंत्रन के प्रति दिनगो नियंत्रन के वहले के 들어가 अंगली उप्चार दोन परच अश्दियो आभाप अन देनों भुदाइन अभ तेरा इंदेशन पर दिदरेगा छो स्वास्ति मंत्रालाय का सचीप डाक्टर विकास देपकोताले अज़े दूइ मैना समभ दिंगु को प्रको प्रहने अनुमान गरियेको बताओनू भयो अईले संक्रमण केई गते पनी असोज कार्तिक समभ दिंगु को संक्रमण रण सकने उहाले बताओनू भयो देंगो रोग एडिस एजिप्टाई जात को पोथी लामखोटेले टोकी पसी हुने एक परकार को उच्च जोरो हो रुपन देहीमा पोईलु पटक 2068 मा 290 जनामा देख्येकु डेंगो को संक्रमण 2047 मा भने महामारीके रुपमा फोईली एरो 2930 जनामा देख्येकु थियो तरह येस बर्ष महने डेंगो रोग थाम अभियान सुन्ने भईपची डेंगो संक्रमण ब्यापक रुपमा फोईली रहे कुछ बर्षाको पानी जमने गमला, टीन का डब्बा, रंग का खाली डब्बा, थोत्रा टायर, अलकत्रा वा मट्टी तेल का खाली ड्रम हरु फूल दानी लगायत्मा लाम खुट्टेले फूल पार ने भईकोले तेस्ता बस्तुमा पानी जमन नदीन, चिकित्स करूले आग्रह गरेकाशन, यो लाम खुटेले विशेश करे दिवसोमा टोक्ने भईकोले, शरी ढाकीने कप्डा हरु लगाउन, डाक्टर हर को सुझाब रहेकोश, राज्ये खबर कलागी, स्वास्थे ब्यूरो को रिपो तेस्ता बाउन, यो लाम Wouldn't You